अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी रमज़ान स्पेशल दो तरह की चटनी की रेसिपी, जिसमें हम बनाएंगे imli ki khatti meethi chutney और साबुत खटाई की चटनी। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को कैसे बनाया। तो सबसे पहले बनाएंगे हम imli ki khatti meethi chutney. तो imli ki khatti meethi chutney बनाने के लिए सब यहाँ पर हमने लिए है इमली। 200 ग्राम हमने इमली ली थी, जिसको हमने दो ग्लास गर्म पानी के साथ भिगो दिया। उसके बाद इसको मैश कर लिया और छन्नी में डालकर छान लिया। इस तरह से इसका पल्प निकल आया। अब यहाँ पर देखिए एक कढ़ाई रखेंगे, इसमें ऐड करेंगे टू टेबल स्पून ऑयल। ऑयल को हम गर्म कर लेंगे और इसमें ऐड करेंगे वन फोर टी स्पून ज़ीरा। हल्का सा क्रैकल करेंगे और उसके बाद इसमें ऐड करना है इमली का पल्प। तो देखिए हमने दो ग्लास पानी ऐड किया था 250 ग्राम इमली में। इस तरह से इतना पतला होना चाहिए होना चाहिए। अब देखिए अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को हमने हाई किया हुआ है। और अब इसमें ऐड करेंगे गुड़। तो यहाँ पर देखिए मैंने 200 ग्राम ये गुड़ लिया है, तो गुड़ ऐड कर दूंगी। और एक कप लिए हमने चीनी, यानी 200 ग्राम गुड़ है और 200 ग्राम ही चीनी है, तो ये ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें कुछ पाउडर मसाले जाएंगे, तो हम यहाँ पर ऐड करेंगे वन टीस्पून सौंठ का पाउडर और वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून काला नमक और वन हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर। तो ये चले जाएंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर नहीं है तो नॉर्मल वाली हाफ टी स्पून ऐड कर लीजिएगा। अब अच्छे से इसको उबाल लेना है। ये देखिए इस तरह से पाँच से छः मिनट हमने इसको हाई फ्लेम पर उबाल लिया है। अच्छा सा उबाल आने लगा है। अब देखिए हलवाई जो बनाते हैं ना, वो एक टेक्निक लगाते हैं इसको थिक करने के लिए। तो वो ये है, हमने यहाँ पर थोड़ा सा पानी लिया है हाफ कप के करीब। इसमें टू टी स्पून कॉर्नफ्लावर ऐड कर लें। अगर कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप उसकी जगह अरारोट पाउडर ऐड कर लें और अच्छे से मिक्स कर कर इसमें ये स्लरी ऐड कर दें। इससे ये थिकनेस आ जाएगी, एक शाइन आएगी जो हलवाई वाले यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लेना है और उबाल लेना है पाँच से छः मिनट हाई फ्लेम पर और उबालेंगे। हल्का सा थिक हो जाएगा। स्लरी डालते ही ये थिक होने लगेगी। ये देखिए इस तरह से। बस यहाँ पर हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे हम, देखिए मगज़ ले लिया, यानी खरबू के खरबूजे के बीज वन टेबल स्पून और वन टेबल स्पून हमने चिरौंजी ली है, ये ऐड कर देंगे। ये ऑप्शनल है, आपके पास है तो डालिए, नहीं है तो ऐसे भी बहुत अच्छी लगती है ये चटनी। बस अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और ये ठंडे होने के बाद और भी थोड़ी थिक हो जाएगी। तो यहाँ पर हमने इस तरह की कंसिस्टेंसी में रखी है, जितनी ठंडी होती है उतनी ही ये थिक हो जाती है। तो ये चटनी बनकर तैयार हो चुकी है। अब बनाएंगे यहाँ पर हम साबुत खटाई की चटनी। तो देखिए यहाँ पर हमने साबुत खटाई ले ली है, जिसको हमने धो लिया है अच्छे से। अब इसको बॉईल करेंगे। तो एक कढ़ाई रख ली है और ये खटाई इसमें ऐड कर देंगे। पहले अच्छे से धो लीजिएगा क्योंकि मिट्टी वगैरह होती है खटाई में। और उसके बाद दो गिलास पानी ऐड करेंगे। अब दो गिलास पानी ऐड करने के बाद खटाई को हमने उबाल लेना है हाई फ्लेम पर। पाँच से छः मिनट लगेंगे और हाई फ्लेम पर रखिएगा और ये सॉफ्ट हो जाएगी। ये देखिए खटाई यहाँ पर सॉफ्ट हो चुकी है।
बस इसको ठंडा कर लेंगे, उसके बाद खटाई हम मिक्सी जार में ऐड कर देंगे। इसका पानी ऐड नहीं करना है, सिर्फ खटाई ऐड करनी है। और थोड़ा सा एक कप पानी ऐड करेंगे यहाँ पर और इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए, तो खटाई को पीसने के लिए यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ अगारो ब्रांड का ग्रैंड कमर्शियल मिक्सर ग्राइंडर। तो अच्छे से खटाई को पीस लेंगे। अगर आपको थिक लगे तो इसमें एक गिलास पानी और ऐड कर सकते हैं, अच्छे से ग्राइंड कर लीजिएगा। अगर आप मिक्सर ग्राइंडर को परचेस करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब यहाँ पर हमने एक छन्नी ले ली है और एक बोल ले लिया है। अब जो खटाई हमने पीस कर रखी हुई है ना, वो सारी छन्नी में ले लेंगे। ये देखिए थोड़ी सी थिक लग रही है मेरे को, इस तरह से नहीं छनेगी तो यहाँ पर मैं पानी ऐड कर लूँगी, इसका थोड़ा सा पतला कर लूँगी। उसके बाद इसको हमने छान लेना है। तो देखिए हमने खटाई को छान लिया है। जो इसका एक्स्ट्रा मोटा मोटा सा पल्प है ना, उसको हम हटा देंगे, यानी डिस्कार्ड कर देंगे, इसका यूज़ नहीं करेंगे। और ये देखिए हमारी जो खटाई है, पल्प है, वो निकल आया है इस तरह से। अब एक कढ़ाई रखेंगे, इसमें हमने जो खटाई छान कर रखी हुई थी वो सारी ऐड कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे चीनी। तो देखिए खटाई हमारी 250 ग्राम थी तो आधा किलो चीनी ऐड करेंगे, यानी 500 ग्राम चीनी और 250 ग्राम खटाई। अब इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून सौंठ का पाउडर, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून काला नमक और 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर ऐड कर देंगे। सभी इंग्रेडिएंट की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो आप चेक कर लीजिएगा। बस अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और फ्लेम को हमने ऑन कर दिया। हाई फ्लेम पर ही रखेंगे और हाई फ्लेम पर यहाँ पर सिर्फ 10 मिनट पकानी है। 5 मिनट हाई फ्लेम पर पकाइएगा और 5 मिनट आप लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाइएगा। तो बस ये थिक हो चुकी है और अब इसमें ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट। यहाँ पर मैंने खरबूजे के बीज और चिरौंजी ली है, वन एक एक टेबल स्पून, एक एक बड़ा चम्मच ले लिए हैं, तो डालिए, नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। टेस्ट तो बहुत अच्छा आने वाला है बिना ड्राई फ्रूट्स के भी। बस ये हमारी खटाई वाली चटनी भी बनकर तैयार हो गई है। तो चलिए इसको भी सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारी दोनों तरह की चटनियाँ बनकर तैयार हुई हैं। आप इसको स्टोर कर सकते हैं, रमज़ान के लिए पूरा महीना चल जाएंगी ये। और बहुत इजी रेसिपी है, बहुत इजी तरीके से मैंने आपको बताई है। आप इसको किसी एयर टाइट जार में भर कर फ्रिज में रख दीजिएगा। फ्रीजर में नहीं रखनी, नीचे फ्रिज में रखिएगा। एक महीना बहुत ही इजीली चल जाएंगी ये। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।